बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए सामाजिक विज्ञान में दो नंबर से पूछे जाने वाला प्रश्न है, साम्राज्यवाद क्या है? साम्राज्यवाद क्या है? तो उत्तर में लिखिएगा, जब कोई शक्तिशाली देश किसी अन्य देश पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अधिकार कर वहां अपना प्रभुत्व स्थापित कर लेता है, तब उसे साम्राज्यवाद कहा जाता है। तो दोस्तों देखिए, साम्राज्यवाद क्या है? जब कोई शक्तिशाली देश किसी छोटे, किसी अन्य देश, अन्य देश यानी कि छोटे बड़े देशों पर वह प्रत्यक्ष रूप या अप्रत्यक्ष रूप से, प्रत्यक्ष रूप या अप्रत्यक्ष रूप से अपना अधिकार वहाँ पर प्रभुत्व कायम कर लेता है। अपना अधिकार क्या कर लेता है? कायम कर लेता है। यानी कि अपना कानून, अपना शासन सब वो उस देश पर प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से लगा लेता है, तब उसे क्या कहते हैं? साम्राज्यवाद कहते हैं। साम्राज्यवाद कहा जाता है। सीधा सीधी दोस्तों समझ लीजिए कि साम्राज्यवाद वह है जो छोटे बड़े देशों पर अपना अधिकार अधिकार जमा लेना, उसे साम्राज्यवाद कहते हैं। अब अगला प्रश्न देखिए, आप यहाँ से इसे लिख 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 करके एक दो बार याद कर सकते हैं, क्योंकि यह दो या तीन नंबर से पूछे जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए आपका है कि खुले द्वार खुले द्वार की नीति कहाँ अपनाई गई? खुले द्वार की नीति कहाँ अपनाई गई? तो चीन में। कहाँ अपनाया गया है? चीन में। खुले द्वार की नीति चीन में अपनाई गई थी। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने जब उन्नीसवीं शताब्दी में चीन में प्रवेश किया उस समय वहाँ किसका शासन था? तो जब अंग्रेजों ने उन्नीसवीं शताब्दी में प्रवेश किया चीन में तो उस समय कौन सा राजा था वहाँ पे? मैंचू राजवंश था, मैंचू राजवंश का। अगला प्रश्न है आपका, उन्नीसवीं शताब्दी में अंग्रेज चीन से कौन सी चीज खरीद कर यूरोप के बाजारों में बेचते थे? तो रेशम और चाय, रेशम और चाय। अगला प्रश्न आपका, खुले द्वार की नीति क्या है? खुले द्वार की नीति क्या है? तो उत्तर है, चीन के चीन के प्रत्येक भाग में व्यापार करने का अधिकार सभी देशों को मिल गया। खुले द्वार की नीति क्या है? तो उत्तर है, चीन के प्रत्येक भागों में व्यापार करने का अधिकार मिल गया सभी को।